हेलो एवरिवन, वेल्कम टू मैई चैनल जी रामपाल आज जसी एहे दास संटेंस इंग्लिश वेच ट्रांसलेट कर दे हाँ जे कर तुसी एन वेचो कोई संटेंस जान दे हो ता पहलो खोथ ट्रांसलेट कर लो हाथे बाद बेच चेक कर लणा शुरू कर दे हाँ उसने जान बोज के मेरा दिल दुखाया So it's in past indefinite tense So असी इस तरह कह सकते है He hurt me knowingly So knowingly मैंने कि जान बोज के इसे तरह जे ए प्रेजेंट वे चून दा कि उह जान बोज के मेरा दिल दुखाऊंदा है तासी He hurts me knowingly इस तरह करना सी तो हाड़ा चेरा मैंनो किसे दी याद दुखाऊंदा है Your face reminds me of someone Your face reminds me of someone अपरादी अजेवी पगोड़ा है अपरादी अजेवी पगोड़ा है अपरादी criminal Criminal is still at large Criminal is still at large जासी कह सकते हैं Criminal is still absconding So दो ही तरिक के नाल असी इसनों बना सकते हैं कहन दी की जरूरत है के वो पागल है Needless to say that he is a mad Needless to say that he is a mad मैं पड़ाईयते नौकरी नाल नाल का रहा है I am studying and working simultaneously So असी simultaneously कह सकते हैं जा side by side भी कह सकते हैं I am studying and working side by side असी अकसर ओथे जान दे हां We often go there इस तरह में कह सकते हैं जा We go there quite often इस तरह में इसी sentence बना सकते हैं ओह आलू शेल रही सी She was peeling off the potatoes She was peeling off the potatoes ओह पैसे पिशे पाज रहे हैं They are hankering after money जा इस तरह में बना सकते हैं hanker after पैसे दी दो लगना पैसे पिशे बजना जा असी इस तरह में बना सकते हैं They are running after money तुसी उस दे कान में चकी कोर कोर कार रहे हो What are you whispering in his ear? So असी इस तरह इस नो बना सकते हैं So जे कर तो अनुए वीडियो चंगी लगी है ता लाइक, शेयर, कमेट जरूर करना जरू एक लई चैनल में सब्सक्राइब जरूर कर लो Thank you Thank you